दोस्तों, इसी शुक्रवार को भारतीय रिजर्व बैंक के गवर्नर शक्तिकांत दास ने एक न्यू फीचर को लॉन्च किया, यूपीआई के न्यू फीचर को लॉन्च किया, जिसका नाम है UPI Circle. अब UPI Circle क्या है हम आपको बताएंगे, किस तरीके से यूज होगा और कैसे आप यूज कर सकते हैं, इसका बेनिफिट क्या है, नुकसान क्या है, सब कुछ हम आपको वीडियो में बताएंगे। वीडियो को लास्ट तक देखना, कंप्लीट देखना। और हाँ, छोटी सी रिक्वेस्ट है, प्लीज वीडियो को एक लाइक जरूर देना और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करना ताकि और लोग भी इसके बारे में जान पाए। और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर सेट कर देना। एक चीज कॉमेंट सेक्शन में कॉमेंट करके बताना, क्या आप यूपीआई यूज करते हैं? कॉमेंट सेक्शन में कॉमेंट करके जरूर बताना। दोस्तों, हमारे यूपीआई में एक नया फीचर ऐड हुआ है, UPI Circle, जिसके तहत हम पांच लोगों को ऐड कर सकते हैं। जी हाँ, हम पांच लोगों को ऐड कर सकते हैं। एक्चुअली यह फीचर अभी शुक्रवार को लॉन्च हुआ है, तो धीरे-धीरे करके रोल आउट होना स्टार्ट हुआ है, सभी लोगों को अपडेट मिल जाएगा। तो इसके लिए आपको क्या करना है, प्ले स्टोर में जाना है, आपको अपने गूगल पे, फोन पे को अपडेट कर लेना है, पेटीएम को अपडेट कर लेना है। जैसे आप अपडेट करेंगे वहां पर आपको एक नया फीचर मिलेगा ऐड पर्सन का, ठीक है, प्लस ऐड पर्सन का, जहां पर क्लिक करके आप पांच लोगों को ऐड कर सकते हैं। अब दोस्तों, जैसे आप ऐड करेंगे उनको मैसेज जाएगा, फिर आपको ओटीपी जाएगा, ओटीपी डाल के आपको लॉगिन करना पड़ेगा, ठीक है। अब देखो इसका फायदा क्या है, जैसे आप प्राइमरी यूजर हो, हमने अपने लड़के को या फिर हमने अपने पिताजी को एज ए सेकेंडरी यूजर बना दिया, ठीक है, एज ए सेकेंडरी यानी वन पर्सन ऐड किया अपने पिताजी को या फिर बच्चे को हमने ऐड कर दिया। अब हमारे पिताजी कहां पर जाते हैं, वाइन शॉप में जाते हैं या फिर सिगरेट पीते हैं, कहां पर कितना खर्च कर रहे हैं, सब कुछ हमको पता चलेगा। पेमेंट हुआ करेंगे लेकिन पता हमको चलेगा। और हाँ, पेमेंट में भी दो ऑप्शन है, अभी मैं आपको बताऊंगा। तो यह काफी अच्छा फीचर है, अगर आप किसी के फादर हैं तो आप अपने बच्चों पे निगरानी रख सकते हैं कि आपके बच्चे कितना खर्चा कहां पर कर रहे हैं। और दूसरा फायदा इसका यह है, बाय the way मान लो आपके पिताजी हैं या फिर बच्चे हैं, उनको पैसे की जरूरत होती है और आप किसी दूसरे के क्यूआर कोड में मारते हैं, तो अब यह सब प्रॉब्लम खत्म हो जाएगी। यानी अगर आपके बच्चे के पास बैंक अकाउंट है लेकिन यूपीआई नहीं है तो आप अपने में ऐड कर सकते हैं, जब भी उसको जरूरत पड़ेगी वह पेमेंट कर सकता है। यानी अगर किसी के पास यूपीआई सिस्टम नहीं है तो वह इजीली पेमेंट कर सकता है, जिस तरीके से हम लोग करते हैं। ओके, तीसरा बेनिफिट है, अगर आपके पास कंपनी है, चार पांच लोग काम करने वाले हैं, इधर उधर जाते हैं, पेमेंट करते हैं, तो काफी अच्छा ऑप्शन है, ठीक है। कितना पेमेंट किया, सारा पेमेंट वह लोग करेंगे, लेकिन जो प्राइमरी यूजर रहेगा, जो मेन यूजर रहेगा, उसके पास सारा डिटेल आएगा। हाँ, इस बंदे ने यहाँ पर इतना खर्च किया, सेकेंडरी बंदे ने यहाँ पर इतना खर्च किया, थर्ड पर्सन ने यहाँ पर इतना खर्च किया, सारा मैसेज उसके पास आएगा। अब दोस्तों इसमें दो और फीचर ऐड हो रहे हैं। वह फीचर कौन से, क्योंकि देखो सबसे पहले जो चीज बनती है ना उसको अच्छी तरीके से देखा जाता है, कहीं पर इसका गलत यूज तो ना हो। देखो दो चीज है, पहला फुल एक्सेस। दोस्तों अगर आप अपने सेकेंडरी पर्सन को या थर्ड पर्सन को, फोर्थ पर्सन को फुल एक्सेस दे देते हैं तो वह एक बार में पांच हजार ट्रांजेक्शन कर सकता है, यानी पांच हजार रुपए भेज सकता है और महीने में पंद्रह, यानी पंद्रह हजार रुपए वह भेज सकता है महीने में। ओके, अगर आप अपने बच्चे को बना के रखे हैं तो वह महीने का पंद्रह हजार खर्च कर सकता है, उससे ऊपर खर्च नहीं कर सकता। अब दोस्तों इसमें एक दूसरा ऑप्शन रहेगा लिमिट का, ठीक है, यानी अगर आप यह चाहते हैं कि आपका बच्चा कहीं पर भी जाए पेमेंट करे कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन बिना आपके परमिशन पेमेंट ना हो, तो यह ऑप्शन है। जैसे सामने वाला पेमेंट करेगा आपके इधर कंफर्मेशन आएगा। जैसे हम पेमेंट करते हैं ना, किसी को रिक्वेस्ट करते हैं हजार पांच सौ का, तो हम क्लिक करके जब तक अपना यूपीआई पिन नहीं डालते तब तक पेमेंट सक्सेसफुल नहीं होता। तो वह भी फीचर यहां पर ऐड होने वाला है। दोस्तों आपने जान लिया यूज कैसे करना है। और हाँ, एक चीज मैं आपको बता दूं, जो प्राइमरी यूजर रहेगा उसके पास फुल अथॉरिटी रहेगी, वह सेकेंडरी यूजर को कभी भी निकाल सकता है, कभी भी जोड़ सकता है। यह चीज आप ध्यान रखना, ठीक है, क्योंकि वहां पर पांच परसेंट जैसे आप क्लिक करेंगे ना, पांच नंबर आ जाएगा, सारा आपका कॉन्टेक्ट लिस्ट आ जाएगा। फिर वहां से आप पांच परसेंट को सेलेक्ट करके उनको रिक्वेस्ट कर सकते हैं कि हाँ आप सेकेंडरी यूजर हो जाओ, ठीक है। आपने इसका फायदा सुन लिया। अब देखो नुकसान क्या है। नुकसान तो मैंने आपको एक बता दिया, जब तक प्राइमरी पर्सन आपको कंफर्मेशन नहीं करेगा तब तक पेमेंट नहीं होगा, ठीक है। एक पहला ऑप्शन उसमें दिया हुआ है। दूसरा, अगर आप फोन पे पेटीएम चला रहे हैं तो आप थोड़ा सा सतर्क हो जाना, क्योंकि हो सकता है कोई बंदा ले और खुद से सेकेंडरी यूजर बन जाए और पंद्रह हजार महीने का वह कभी भी उड़ा सकता है, ठीक है, कभी भी उड़ा सकता है। जैसे दो दोस्त गए चाय पीने, ठीक है, चाय पी रहे, चाय पीने के बाद हमने उसका फोन लिया, फोन लेने के बाद हम सेकेंडरी यूजर बन गए, ठीक है, और हमने चाय पिया, चाय पी के वो अपने घर, हम अपने घर, और हम मुंबई चले आए, दिल्ली चले आए, या तो फिर कलकत्ता, कहीं भी, मतलब दूर थोड़ा सा डिस्टेंस हो गया हमारा उसका। अब हम क्या करेंगे, रात में, कल में, परसों में, या फिर दस दिन में, पांच दिन में पांच पांच हजार करके पंद्रह हजार उसका निकाल लेंगे, ठीक है। तो वह कंफ्यूज हो जाएगा, बोलेगा मोबाइल तो मेरे हाथ में है लेकिन पैसा कटा कैसे। तो उसमें दो ऑप्शन दिया है, ठीक है, दो ऑप्शन दिया है। पहला तो परमिशन लेना पड़ेगा, दूसरे में वह पांच पांच हजार करके पंद्रह हजार ट्रांजेक्शन कर सकता है। तो दोस्तों अभी यह रोल आउट होना स्टार्ट हुआ है, जैसे आएगा मैं फुल वीडियो बना दूंगा, ठीक है, फुल यूज करके बता दूंगा किस तरीके से आपको यूज करना है। और हाँ, छोटी सी रिक्वेस्ट है, इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक करना, शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय।